सब्सक्राइब कीजिए गवर्मेंट जॉब्स अकेडमी चैनल को और बैल आइकॉन को दबाईए लेटिस्ट एजुकेशन वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फेंट्स वेलकम टू गवर्मेंट जॉब्स अकेडमी मैं संदीब गंवार फैकल्टी ओफ एलेक्टिकल एंड एलेक्ट्रोनिक्स आज आपके साथ जुड़ा हूँ एनलोग कम्यूनिकेशन की सेकेंड क्लास लेके इससे पहले एनलोग कम्यूनिकेशन के लिए मैंने आपको एक पहली क्लास बताई दिये जिसमें मैं टॉपिक को डिसकस कर दा था बीजेटी है बाइपुलर जंक्शन टांजिस्टर मैं आपको उसी क्लास में बता चुका हूँ कि जो यह बीजेटी का टॉपिक है वो आपक के फैकलिटी कराएगी फिलाल यह जो कॉमन टॉपिक है यह आपको डोनों को ही पढ़ना है तो आप इस चीज़ को पढ़िएगा लास्ट क्लास को आप देखेगा अगर आपने यह क्लास ना देखियो तो इस क्लास को देखेगा तो आपको समझ में ज्यादा आएगा और उ इसे शौट वियू में लिखेगा शौट नोट्स की फॉर्म में बनाएगा एजन क्लैश को मैं आपको प्रोवाइट कर रहा हूं तो जो आपके आने वाले एक्जाम है उसके लिए इंपॉर्टन रहेगा ठीक है तो यह जो एनालोग कम्यूनिकेशन का मैं जो आज सेकंड ले रहा हूं इसमें मैं वही बीजेटी का हे टॉपिक डिसकर्स कर का लाओं बीजचेटी का पार्ट टु है यह एक आपका base होगा and then आपका collector होगा, three terminal device होगी, two diode रहेंगे, एक PN and PN, ठीक है, यहाँ पर जो यह junction है इसका, मैंने इसको बोला था junction J1 and इसको बोला था J2, अब मैं क्या बोलना हूँ, यह emitter और base की बीच का junction है, तो इसे मैं बोलना हूँ, J, E, B और base and collector का J, B, C, या फिस J, C, B बोल दो या फिस J, B, C बोल दो, तो यह आपका एक junction है, और यह आपका एक junction है, तो आपकी junction क्या है, जो आपके junction है, जो आपके junction है, जो आपके junction हैं, वो कौन से हो गए? J, E, B and J, C, B, ठीक है CBEB मैंने मौट लगा दिया एगा ठीक है आपको ऐसे भी ले सकते हैं फिलाल ये जंक्शन है एक जंक्शन आपका ये वाला जंक्शन है एक और ये जंक्शन आपका ये वाला जंक्शन है ठीक है ये दोनों डायोड है एक डायोड ये है एक डायोड ये है वो कैसे है व आपका ये P हो सकता है, ये N, P N डायोड, जंक्शन बीच में, या फिर ये P और ये N, तो P N डायोड का बीच में ये जंक्शन, या फिर इसके लावा, ये इस तरीके से भी हो सकता है, ये आपका N हो जाए, ये आपका P हो जाए, और ये आपका N हो जाए, तो N P N भी हो सकता है या फिर PNP भी हो सकता है, या फिर जो भू मारकल में भी मिनलेका का NPN, यह QuS hai, जो भी रहा है आपका फिलाड dos Junction बरेंगे ingenction ठीक है तो यह आपका jurisdiction होगा दो क होगा है अब आप देखेगा मैंने आपको Diode जब पड़ाई था टा डाइओठ की क्लास में ने बताया था कि पी और N यह फिन और P दोनों जब मिलेंगे तो एक Jenक्षन फरम होगा उसे Junction को मैं दो बैस में जोड़ता हूं एक forward bias एंड एक reverse bias मैं आपको बताया था같ए जीड़ो बैस में जोड़ते क्योंकि दो बायास ने शॉर्ट सर्कुट करना पड़ता है वो अपने लिए एडवांटेज नहीं है वो अपनी एक तरीके से प्रिकॉशन से उसको एशॉर्ट ना हो पाए तो उससे बचाना है फिलाल तो इसको जब मैं अब अब आप देखेगा जब इस डायोड को सपोस्स कर लेता हूँ मैं ये पी नपी है एज्यूम करना हूँ ये भी आपका पी नपी है ये आपका पी नपी है अब इस इस जंक्शन को मुझे फारवड बायास लाना है तो ये पी जो है पॉजिटिव से होगा और जो आपका ये N है वो आपका N क्या हो जाएगा? निगेटिव से हो जाएगा तो अब ये कि ये जो P N डायोट है P positive से है N निगेटिव से है और ये junction जो डायोट होगा वो आपका जो depletion layer होगी ये forward bias में हो जाएगी ये आपका क्या हो जाएगा? आपका forward bias में हो जाएगा ये तो एक junction हो गया ऐसे ही दूसरा junction इस P को मैंने के कर दिया positive से और इस N को मैंने के कर दिया निगेटिव से तो अब ये वाला जो इधर भुल जाएगे P और N ये जो junction है P positive ये भी आपका forward bias हो गया तो दो junction है forward forward हो सकते है reverse reverse हो सकते है forward reverse हो सकते है reverse और forward हो सकते है 2 की power N possibilities हो गई तो आपका क्या हो गया 2 की power 2 equal to 4 4 conditions हो गई पहली conditions मैं माल लेता हूँ अभी तो मैंने example के form में बताया है कि forward forward suppose करो ये आपकी reverse bias है और ये भी आपका reverse bias कैसे reverse bias P आपका negative से N आपका positive से P negative N positive हो जाएगा reverse bias क्योंकि भाई पता है अगर P positive होता है N नेगेटिव होता है तो इसे कहते हैं forward bias और इफ अगर ये आपका P आपका हो जाए negative और N हो जाए आपका positive इसे कहते हैं reverse bias तो ये P और N के उपर का खेल है कि P टैप का मेटेर आपने negative से जोड़ा है या positive से जोड़ा है फिलाल मैंने अभी negative से जोड़ दिया P positive से P negative से N positive से तो ये आपका reverse bias ऐसे ही मैंने इसको कहा दिया ये negative और ये आपका positive तो ये भी आपका reverse bias तो यह condition हो गई दोनों ही reverse bias फिलाल इस बायास में हो गया second दोनों ही अगर मैं कह दूँ forward bias and forward bias दोने forward bias में forward bias के भी मैंने आपको condition बताई दी कि forward bias के लिए यहां पर जबहर इसे forward bias आना है इसे forward bias होना है तो यह positive से यह negative यह आपको forward bias ही दूनों जन्क्षन तो यह आपको forward bias हो गया अब क्या है तार्वबर से यह वाला जन्क्षन फॉर्बड बायास और यह फीन शन के वाला जन्क्षन जन्क्षन करेंगा इसको खूल बदायास होना इस वाले जिन्क्षन को तो आइस है इसको बदी बाइंस होना है तो पी क्या हो घागा ओ जलेगा निगेटिव से oh positive से अब यह हो चंशन क्या हो गया आपका यहो गया रिवार्स फॉर्वड रिवार्स टायरा और रिवयर्स बैशन बाक्ते यहां पर तोलब मैं ल styl यह आता है कि जो न है N नेगेटिव से भी अटेच है नेगेटिव टर्मिनल से और N ही जो है पुआपका पॉजेटिव से है, तो confusion यह है कि N नेगेटिव है या फिर N पॉजेटिव है तो यहाँ पर confusion कुछ नहीं है यह क्या है, यह इस P के रस्पेक्ट में पॉजेटिव है और इस वाले P के रस्पेक्ट में यह नेगेटिव है यह कौन सा P है, यह मीटर वाला P है यह highly doped वाला P है तो यह P plus है, by default यह normal P है और यह आपका N माइनस था तो यह जो है इसके रस्पेक्ट में है और यह इसके रस्पेक्ट में है या फिर मैं यह कहाँ कि यह सर्केट कुछ इस तरीके से है कि यह यहां पर यह supply ऐसे दी गई है यह supply ऐसे दी ground है और यह आपका ground है बट अगर मैं ऐसे structure बनाऊंगा तो ऐसा लगेगा कि device आपकी complete नहीं है, ठीक है तो इसमें पूरा अर्थ लेना पड़ेगा इसको हटाके इसे मैंने with respect to यह कर दिया तो ऐसा भी हो सकता है कि आपका negative हो, आपका positive हो but जो होगा with respect to this and with respect to this होगा तो यह forward and reverse वाली condition भी हो सकती है, ठीक है एक fourth condition और होगी कि यह reverse हो जाया और यह forward हो जाया शहर आपको ना दिख रहा होनी चेमा आपको रफ करके उपर लिख देता हो थोड़ा सा first condition दोनों ही reverse bias reverse bias second condition दोनों ही forward bias forward bias, third condition यह आपका forward bias और यह आपका reverse bias and fourth condition यह आपका reverse bias हो जाया और यह आपका forward bias हो जाया इसको reverse bias होना है इसको forward होना है तो यह negative यह positive यह होगी आपका reverse bias और यहाँ पर यह reverse bias है इसे का तो forward bias यह होगी आपका forward bias और यह fourth condition का diagram हो गया तो कुल मलाकी यह diagram हो गया ठीक है बात important क्या है बात important यह है कि if यह जो emitter का junction है यह जो emitter वाला junction है emitter base common है यहां पर ही base common है इसे कहते है collector junction क्योंकि यह collector है और यहां base base तो common है तो base का word हटा दो वैसे इसका नाम हो गया collector base junction या फिर से collector junction भी कहते हैं collector junction ऐसे इसका नाम क्या हो गया emitter base junction या फिर से emitter junction भी कहते हैं ठीक है फिलाल तो अगर यह condition हो जाए यह condition हो जाए यह condition हो जाए और एकücht condition हो जाए इन चारो neighboring condition हो गया है तो इनने कहते है रीजन कि आपका transistor क्याशचे की यह के इन इन कंदिशन क्या इस condition मेश क्या है क्या होते हैं आपकी reason यह cattle mit कलेक्टर से जंक्शन के difference तो ये किस reason कहते हैं, इसे कि किस reason में काम करेगा तो ये आपका हो गया reason, working reason, कि किस reason में आपका काम कर रहा है अगर ये, देखिए गई, दोनों ही reverse bias हैं तो इसे कहते हैं, cut of reason cut of reason, दोनों ही अगर forward bias हैं तो इसे कहते हैं, saturation reason ठीक है भई, दिख रहा है saturation reason कहेंगे इसे, और इसे कि कहेंगे, cut of reason ठीक कोई दिखत, नहीं ठीक है, cut of reason and saturation reason ये अगर forward है और ये reverse है तो इसे कहेंगे आप, forward forward forward, active reason forward, active reason और last वाले को कहेंगे आप, अगर ये reverse है और ये forward है तो इसे कहेंगे, reverse reverse active reason ठीक है, तो ये आपका हो गया cut of reason ये रहा आपका cut of, ये आपका रहा saturation ये आपका रहा cut of reason, saturation reason, forward reason and reverse reason ठीक है, अपने लिए ये देखिएगा cut of, ये आपका input में reverse bias है reverse bias जब में ये input port होता है emitter base वाला होता है input port और collector base वाला होता है output port ये आपका होता है output port और ये आपका होता है input port तो input port है तो यहाँ पर input resistance होगा यहाँ पर output resistance होगा ठीक है, तो जब input resistance है तो input resistance आप देखेगा, कि यहाँ पर input resistance reverse bias में है तो very high होगा यहाँ पर भी high होगा output resistance तो input and output दोनों ही हाई होते हैं यहां पर forward यह भी forward और forward बायास में resistance क्या होता है कम हो जाता है रिवर्स बायास में क्या होता है greater than 1 Megahome होता है यह मैं आपको last class में डायोट की class में हम आपको discuss करके बता चुका हूं तो forward बायास में क्या हो गया और देखेगा forward बायास में यहां पर forward तो यहां पर resistance कम होगा यहां पर भी resistance कम होगा तो यह हो गया forward बायास का इसमें देखेगा इसमें input resistance forward बायास से यहां पर कम होगा यहां पर जो input resistance मैं लिख देता हूं यहां पर low है क्या r i और यहां पर जो होगा high हैगा क्या나 are not या फिर output resistance यहां पर क्या रहेगा output आपका हई रहेगा और output आपका हई रहेगा and input आपका हई रहेगा and output आपका वो लो रहेगा फिलाव यह जो condition है third point वाली forward active region या फिर इस सरफ active region के नाम से भी जाना जाता है अब यह condition देखिए, input low and output high जब मैं आपको BGT की basic property बता रहा था तो मैंने बताया था कि BGT का जो यह जो आपका BGT होता है याद आया, कि BGT का जो input होता है वो आपका low होता है input resistance and output resistance जो होता है वो आपका high होता है तो output resistance high है and input resistance low है किस reason में, इस reason में, forward active reason में तो यह जो रहे इसी में अपना बीजेटी में ली काम करता है वैसे काम किसी भी रीजन में कर सकता है इस रीजन में अच्छा काम करता है इस region में कौन सा काम ऐसा है जो अच्छा होता है BJT as an amplifier इस region में काम करता है तो आप से जो भी कभी भी पूछे कि BJT as an amplifier कौन सा region में काम करेगा cut off, saturation, forward and reverse तो आप कह देंगे कि amplifier की तरह ये forward active region में काम काता है याद रखना कि BJT as an amplifier काम करेगा इस region में forward active region में तो बाकी रीजन का क्या है बाकी रीजन में कोई काम नहीं होगा बाकी रीजन में भी काम होते हैं इस रीजन में cut off and saturation इन दो रीजन में यह switch की तरह काम करता है switch की तरह काम करता है forward active region में मैं आपको बता चुका हूँ इसमें as an amplifier की तरह काम करेगा ऑर लास्ट में जो रिवा से ड्युंश है वह इसी की दूसरी फ्रिंवेर्स एक्ट इत्व इसमें स्वीिच्ट की तरह काम करेगा इसमें इंप्रीफा से काम वो करेगा और इसमें इसमें डिजिटल डीजिट और आपको शाइद नीचे ना दिख रहा हो उपने दिता हो इन सभी डीजन को में यूश कहता हूं जितने भी है digital electronics के circuit में तो मैं आपको तीन पॉइंट में आपको बताए कि as an amplifier काम करेगा as an as an switch काम करेगा as an amplifier काम करेगा and as an digital circuit के दर काम करेगा वो सभी region में काम करेगा तो यह बात important है यह आप से exam में पूछी जाती है और यह पूछी गई है especially यह वाला point कि active region में as an amplifier की तरह काम करेगा BZAT का जो basic application होता है वो as an switch नहीं होता वो as an digital circuit नहीं होता वो as an amplifier होता है तो BZAT का mainly जो use है वो as an amplifier है इसलिए हम जो discuss करने वाले हैं वो BZAT active region में ही discuss करेंगे यह वाले reason में ही हम discuss करेंगे तो यह अपने लिए important रहेगा तो मैं जो आप classes दूँगा वो इस active region के उपर दूँगा active region का discussion करेंगे working को discuss करेंगे और इसको discuss करने के बाद मैं आपके एक application point जो की amplifier की तरह काम करेगा वो analog communication का topic है इसको मैं cover करूँगा ठीक है तो आप मेरे साथ बने रहेगा लास्ट classes देखेगा इस class को देखेगा फिर next class में जो आपकी next class होगी जिस भी की topic की तरफ move करेंगे ठीक है thank you so much पढ़ते देगे welcome